स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे bio D3 fem capsule के बारे में, जो कि महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या से निजात पाने के लिए और विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए काफ़ी अच्छा और जाना माना कैप्सूल है। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसकी डोज और साइड इफ़ेक्ट क्या रहते हैं, और वीडियो के लास्ट में जानेंगे कि इस कैप्सूल को लेने से पहले क्या-क्या सावधानियां रखनी होती हैं। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इस bio D3 fem capsule के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बात अगर जो है bio D3 fem capsule की करें तो इसे जो है macleods नाम की company बनाती है और ये कॉम्बिनेशन कैप्सूल है। इसमें calcitriol, calcium carbonate, soya isoflavones, vitamin K two seven और मैग्नीशियम दिया होता है। इसकी एम आर पी की बात करें तो ये आपको 10 कैप्सूल का स्ट्रिप जो है दो सौ रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों इसमें जो कैल्सिट्रॉल दिया होता है, जो कि विटामिन डी का ही एक रूप है, जो कि कैल्शियम के अवशोषण के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें कैल्शियम कार्बोनेट दिया होता है, जो कि स्वस्थ हड्डी और मांसपेशियों के लिए महत्वपूर्ण होता है। यदि हमारे रक्त में पर्याप्त कैल्शियम नहीं होता है तो जो शरीर होता है वो हड्डियों से कैल्शियम लेता है, जिस कारण से हमारी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। इस प्रकार हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कैल्शियम का सेवन आवश्यक होता है। साथ ही दोस्तों इसमें सोया आइसोफ्लावोनस दिया होता है, जो कि महिलाओं में रजोनिवृत्ति के बाद होने वाले ऑस्टियोपोरोसिस रोग को कम करता है और महिलाओं में एस्ट्रोजन हार्मोन की मात्रा को बढ़ाता है। साथ ही दोस्तों इसमें विटामिन के टू सेवन दिया होता है। तो दोस्तों विटामिन के टू सेवन हमारी हड्डियों के घनत्व को बढ़ाता है और हड्डियों को नुकसान को रोकता है। विटामिन के टू सेवन लंबी अवधि के लिए हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण पोषक तत्वों में से एक है और ये कैल्शियम से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है हड्डियों को मजबूत करने के लिए। साथ ही दोस्तों इसमें मैग्नीशियम दिया होता है। शरीर में मैग्नीशियम की पर्याप्त मात्रा होने से दिमाग की कार्य क्षमता बढ़ती है, जिससे याददाश्त तेज और मजबूत होती है। इसके अलावा यह हड्डियों के निर्माण में भी मदद करता है और उन्हें मजबूत बनाए रखता है।
तो दोस्तों अब जानते हैं इसके यूजेस के बारे में कि इसका उपयोग जो है किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इसका मुख्यतः उपयोग जो है हड्डियों से जुड़ी कई दिक्कतों को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस नाम की एक बीमारी है जो कि ज़्यादातर महिलाओं और बुजुर्गों में देखने को मिलती है। इसमें महिलाओं और बुजुर्गों की जो हड्डियां होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, वो मजबूत नहीं रह पाती, जिससे कई बार हल्की फुल्की चोट लगने पर ही वो टूट जाती हैं। और कई बार महिलाओं में हड्डियां टूटती नहीं हैं फिर भी उनमें दर्द रहता है। तो इस ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज के लिए यह कैप्सूल डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही दोस्तों ऑस्टियोमलेशिया नाम की बीमारी है, इसमें व्यक्ति को जो हड्डियां हैं वो पतली हो जाती हैं, साथ ही हड्डियों से जुड़ी जो मांसपेशियां होती हैं वो भी कमज़ोर हो जाती हैं और हड्डियां आसानी से टूट जाते हैं। इसमें हड्डी मुलायम भी हो जाती है। तो इस ऑस्टियोमलेशिया को ठीक करने के लिए भी यह कैप्सूल डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों रिकेट नाम की एक बीमारी है जो कि ज़्यादातर बच्चों में देखने को मिलती है। इस बीमारी में बच्चे की जो लंबी हड्डियां होती हैं जैसे कि हाथ की, पाँव की या जांघ की, ये सभी कमज़ोर हो जाती हैं, मुड़ने लगती हैं और लचीली हो जाती हैं, जिस कारण से बच्चे ठीक तरीके से खड़े भी नहीं हो पाते और ना ही किसी चीज़ को उठा पाते हैं। तो इस रिकेट के इलाज के लिए भी यह दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को मांसपेशियों में दर्द है तब भी ये कैप्सूल डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति की हड्डियां किसी भी कारण से कमज़ोर हो गई हैं तो हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी यह कैप्सूल डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ यूजेस। हो सकता है ये जो मैंने यूज बताए इन यूजेस के अलावा भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से किसी और बीमारी को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल का प्रयोग करे। तो दोस्तों यूज जानने के बाद अब बढ़ते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ कि इस कैप्सूल को लेने से क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर किसी व्यक्ति को होते हैं तो। तो इसके साइड इफेक्ट जो है पेट दर्द होना, उल्टी होना, सिर दर्द होना, कब्ज होना, भूख का कम लगना, मुंह का सूखना, शरीर में सूजन आना, त्वचा पर लाल चकत्ते होना जैसी समस्याएं हो सकती हैं। तो दोस्तों आप जानते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज जो है कितनी मात्रा में दी जाती है। तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको प्रत्येक वीडियो में बताता हूं कि किसी भी दवा की डोज मरीज़ की एज, वेट और उसकी बीमारी के हिसाब से दी जाती है। फिर भी इसकी कॉमन डोज की बात करें तो अडल्ट में एक कैप्सूल दिन में एक बार खाना खाने के बाद में दिया जाता है। ज़्यादा आवश्यकता होने पर इसकी डोज को बढ़ाकर एक एक कैप्सूल दिन में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद में कर सकते हैं। इसकी डोज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं।
तो दोस्तों, अब वीडियो के लास्ट में जानते हैं कि इस कैप्सूल को लेने से पहले क्या-क्या सावधानियां रखनी होती हैं। तो दोस्तों, अगर आप पहले से किसी विटामिन, हर्बल या सप्लीमेंट का उपयोग कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उसे भी ये टैबलेट बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी चाहिए। साथ ही अगर कोई मरीज है जिसे डायबिटीज़ की समस्या है तो उसे भी ये कैप्सूल बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों, ये था हमारा bio d3 fem capsule का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो थैंक्स फ्रेंड्स एंड वंदे मातरम।